तो अभी आप मेरे हाथ में देख सकते हैं बैंक ऑफ बड़ौदा का Credit Card है और एक मजे की बात मैं आपको बताऊं कि ये जो Credit Card है वो हमें तीन दिन के अंदर हमारे एड्रेस पे रिसीव हो चुका है और इस Credit Card को मैं मजे से यूज कर रहा हूं। अब देखो, आज से एक साल दो साल पहले हमें ये सुनने को मिलता था कि आईसीआईसीआई का Credit Card है, एचडीएफसी का Credit Card है जो आपको आसानी से मिलता है, लेकिन आज के टाइम में अब सरकारी बैंक भी पीछे नहीं रह गया है, क्योंकि यहाँ पे बैंक ऑफ बड़ौदा या फिर एसबीआई या फिर पीएनबी ने अपना Credit Card यहाँ पे ला दिया और बहुत ही आसानी से लोगों को यहाँ पे Credit Card मिल रहा है। तो अगर आप भी भ्रम पाल रखे हो कि आपको बैंक ऑफ बड़ौदा या फिर किसी सरकारी बैंक का Credit Card लेना बहुत ही मुश्किल है, तो ये मुश्किल आप भूल जाओ, क्योंकि इस वीडियो के अंदर बैंक ऑफ बड़ौदा में Credit Card कैसे अप्लाई करना है आपको स्टेप बाय स्टेप हम लाइव बताने वाले हैं। अब देखिए, कहने के लिए तो बैंक ऑफ बड़ौदा के अंदर बहुत सारे Credit Card हैं और सारे Credit Card के अलग अलग फायदे हैं। तो यहाँ पे जब इस वीडियो के अंदर हम Credit Card apply करेंगे तो यहाँ पे आपको कौन सा क्रेडिट का अप्रूवल आएगा उसी टाइम आपको Credit Card का benefits वगैरह आपको देखने को मिल जाती है। बाकी यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो बैंक ऑफ बड़ौदा के अंदर आप life time free credit card ले सकते हैं, जिसकी ना ही कोई ज्वाइनिंग फी देनी है और ना ही कोई एनुअल फी देना है। मजे की बात यह है कि कुछ कुछ ऐसे केसेस में आपको विदाउट इनकम प्रूफ भी credit card bank of Baroda के द्वारा दिया जा रहा है और यहाँ पे कुछ केसेस में आपको बैंक स्टेटमेंट से भी Credit Card अप्रूव हो जा रहे हैं। अब यहाँ पे मैं आपको एक और बात क्लियर कर दूं कि अगर आपका बैंक ऑफ बड़ौदा में अकाउंट नहीं है फिर भी आपको आसानी से यहाँ पे Credit Card मिल जाएगा। तो ये जो Credit Card है ये हमें बहुत ही आसानी से मिल चुका है और यहाँ पे इस Credit Card को मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो भाई साहब, इस ज्ञान की बातें को साइड में करते हैं और Credit Card कैसे अप्लाई करना है कंप्लीट जो प्रोसेस है वो हम सीख लेते हैं। अब देखो, बहुत सारे लोग bank of Baroda credit card को अप्लाई करने में कुछ ऐसे मिस्टेक्स कर रहे हैं और यहाँ पे उनका Credit Card एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जा रहा है। तो सही जो तरीका है इस वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलेगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अच्छा, तो बैंक ऑफ बड़ौदा में Credit Card apply करने के लिए आपको कहीं भाग दौड़ करने की जरूरत नहीं है। जो आप ये वीडियो देख रहे हैं, डिस्क्रिप्शन के अंदर आप जाएंगे और वहीं पे आपको Credit Card एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। सिंपली आप लिंक पे क्लिक करेंगे और आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब देखिए, यहाँ पे आपको तीन स्टेप के अंदर Credit Card apply होगा और इसकी जो केवाईसी है वो भी आप घर बैठे ही कंप्लीट कर पाएंगे। पहले स्टेप के अंदर आपको अपनी टाइटल सेलेक्ट करना है, तो सिंपली यहाँ पे आप अपना टाइटल सेलेक्ट करेंगे। आपको यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम फिल करना है। एक चीज मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर दूं कि आप यहाँ पे जो भी नेम भरेंगे आपके पैन कार्ड में सेम स्पेलिंग होना चाहिए। स्पेलिंग में अगर एरर होता है तो आपका क्रेडिट एप्लीकेशन रिजेक्ट हो सकता है। वही दोस्तों, यहाँ पे आपको ईमेल आईडी का भी ऑप्शन आता है, तो आपको अपना पर्सनल ईमेल आईडी यहाँ भरना है। नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको आपका मोबाइल नंबर पूछा जाता है। अच्छा, एक चीज यहाँ पे आप ये भी ध्यान देना कि आपको वही मोबाइल नंबर फिल करना है जो आपके आधार कार्ड के साथ लिंक हो। तो यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर फिल करेंगे, पिन कोड फिल करेंगे, अपना पैन नंबर फिल करेंगे और डेट ऑफ बर्थ जो आपके आधार कार्ड में मेंशन है आप वो फिल करेंगे।
वही नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको नेशनलिटी में इंडियन सेलेक्ट कर लेना है और नीचे में आपको दो टर्म्स एंड कंडीशन दिखाई जा रहे हैं, दोनों को टिक करना है और सबसे नीचे जनरेट ओटीपी वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। देखिए जैसे ही यहाँ पे आप नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, आपके नंबर पे बैंक ऑफ बड़ौदा एक ओटीपी भेजता है। अपना ओटीपी आप यहाँ पे फिल करेंगे और वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करके इसको यहाँ से वेरीफाई कर लेंगे। अब जैसे ही आप यहाँ पे ओटीपी फिल कर लेते हैं, अगले स्टेप के अंदर यहाँ पे आपको अपनी वर्क डिटेल्स फिल करनी है कि आप सैलरीड पर्सन है या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड है। आप जो भी होंगे यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे, अपना एनुअल इनकम आपको भरना है और यहाँ पे आप जो एनुअल इनकम भरेंगे ये यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा। तो आप अपना एनुअल इनकम फिल करेंगे, बाकी जो इन्फॉर्मेशन आपसे पूछी जाती है आप फिल करेंगे और उसके बाद आप इसको यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। अब देखिए जैसे ही यहाँ पे आप ये सारा इन्फॉर्मेशन भर देते हैं, अगले स्टेप के अंदर यहाँ पे आपको अपना कंप्लीट एड्रेस भरना है। तो address line one, address line two में आप अपना कंप्लीट एड्रेस फिल करेंगे। लैंडमार्क में आपका जो कोई फेमस जगह होगा घर के नियर बाई आप वो फिल करेंगे। पिन कोड, सिटी, स्टेट यहाँ पे फिल करेंगे और अपने एड्रेस को फिल करने के बाद आप इसे नेक्स्ट कर देंगे। अगले स्टेप के अंदर यहाँ पे आपसे आपकी कंपनी नेम पूछी जा रही है कि आप किस कंपनी में जॉब करते हैं, आपका प्रोफेशन क्या है, डिजिग्नेशन क्या है और यहाँ पे आप कितने टाइम से वो काम कर रहे हैं, वो सब यहाँ पे आपको भरना होगा। नीचे आपका वर्क एड्रेस पूछा जाता है कि आप काम कहाँ पे करते हैं, तो आपका जो भी कंपनी होगा या फिर आप अगर खुद से भी काम करते हैं घर पे रह के तो आप वहाँ पे अपना पर्सनल एड्रेस भी दे सकते हैं। तो कंप्लीट यहाँ पे एड्रेस आप फिल करेंगे, उसके बाद आप इसको नेक्स्ट करेंगे। अब देखिए जैसे ही यहाँ पे हमने ये सारा स्टेप्स कंप्लीट फिल कर दिया है, यहाँ पे अब आपको Credit Card की एलिजिबिलिटी शो की जाएगी कि आखिर आप Credit Card के लिए एलिजिबल हैं या फिर नहीं है। हमारे केस में देख सकते हैं चौवन हजार रुपए का यहाँ पे लिमिट दिया गया है और यहाँ पे हमें बैंक ऑफ बड़ौदा का इजी Credit Card आ रहा है। अब देखो यहाँ पे आपको मल्टीपल Credit Card के ऑफर होंगे तो आपको मल्टीपल Credit Card भी आ जाएंगे और ये जो लिमिट है ये मैक्सिमम लिमिट आपको दिखाया जा रहा है, इसके आसपास यहाँ पे आपको क्रेडिट लिमिट मिल जाएगा। तो अगर अभी तक आपका लिमिट शो कर दिया है तो समझ लीजिए यहाँ पे आपको Credit Card आसानी से मिल सकता है। तो यहाँ पे आप Credit Card सेलेक्ट करेंगे। वही दोस्तों अगर आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको Credit Card के अंदर क्या फैसिलिटीज मिलेगा ये सब आपको दिखाया जा रहा है। यहाँ पे आपको ये जो Credit Card है इसका एनुअल फी और ज्वाइनिंग फी भी माफ कर दिया जाएगा। Life time free credit card के अंदर दिया जा रहा है अगर आप पैंतीस हजार रुपए का स्पेंड कर लेते हैं एक साल के अंदर। तो यहाँ पे आपको जो Credit Card चाहिए आप वो सेलेक्ट करेंगे और सिंपली कंफर्म वाले आइकन पे क्लिक कर देंगे। अब देखिए जैसे यहाँ पे आप Credit Card सिलेक्शन कर लेते हैं आपको कुछ और भी एडिशनल डिटेल्स भरना होगा, जिसमें आपको अपना टाइटल, मैरिटल स्टेटस, आपने पढ़ाई कहाँ तक कंप्लीट किया है, फादर नेम, मदर नेम, ये सब आपको यहाँ पे भरना होता है। तो आप ये जो पर्सनल डिटेल्स है उसे फिल करेंगे और उसके बाद आप इसे नेक्स्ट कर देंगे। वही यहाँ पे आपसे ऊपर पूछा जाता है कि आपके कार्ड पे आप क्या नेम प्रिंट कराना चाहते हैं, वो आप फिल करेंगे। यहाँ पे आपको कार्ड किस एड्रेस पे चाहिए, ऑफिस एड्रेस पे चाहिए या फिर आपका यहाँ पे रेसिडेंशियल एड्रेस पे चाहिए, आप वो चूज करेंगे। इसके अंदर अगर आप नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप यस कर सकते हैं। नॉमिनी का नाम, उनके साथ आपका क्या रिलेशनशिप है वो भर सकते हैं। बाकी अगर आप नॉमिनी ऐड नहीं करना चाहते हैं तो आप नो पे सेलेक्ट करेंगे और प्रोसीड वाले आइकन पे क्लिक करके इसे नेक्स्ट कर देंगे।
अब देखिए यहाँ पे आपको एड ऑन कार्ड का फैसिलिटी आता है। बैंक ऑफ बड़ौदा आप चाहते हैं अपना क्रेडिट लिमिट किसी और के साथ शेयर करना तो उसे आप एड ऑन credit card दिलवा सकते हैं। इसमें आप दो credit card किसी को भी दिलवा सकते हैं, अगर आपको चाहिए तो आप यस कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें एड ऑन credit card नहीं चाहिए, सिंपली हम नो करेंगे और उसके बाद इसे प्रोसीड कर देंगे। अब अगले स्टेप के अंदर यहाँ पे आपसे आइडेंटिटी प्रूफ और इनकम प्रूफ पूछा जा रहा है। एक चीज मैं आपको क्लियर कर दूं, आइडेंटिटी प्रूफ में आप अपनी पैन कार्ड की फोटोग्राफ्स अपलोड कर सकते हैं और इनकम प्रूफ में आप अपना तीन महीने का बैंक स्टेटमेंट भी दे सकते हैं, उससे भी आपका काम चल जाएगा। तो दोनों डॉक्यूमेंट यहाँ पे आप अपलोड करेंगे और सबमिट एंड प्रोसीड वाले आइकन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप ये डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड कर देते हैं, आगे आपको ई साइन इन का प्रोसेस दिखाएगा, जिसमें आपको आधार कार्ड के ओटीपी के थ्रू ई साइन इन करना होगा। ये जो इंस्टेंट केवाईसी की फैसिलिटी है, इसके लिए आपको बैंक वगैरह नहीं जाना होता है। सिंपली आप नाउ पे क्लिक करेंगे। अब ऊपर आपको अपना आधार नंबर फिल करना है, तो यहाँ पे आप अपना आधार नंबर फिल करेंगे। सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, एक ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे भेजा जाएगा और यहाँ पे आपका केवाईसी जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। अब जैसे ही आप अपना केवाईसी कंप्लीट कर लेते हैं, ऊपर आपको थैंक यू का पेज भी आ चुका है, यहाँ पे आपका एप्लीकेशन आईडी भी आ चुका है। मतलब यहाँ पे आपने कंप्लीट सक्सेसफुली Credit Card के लिए अप्लाई कर दिया है। अब आपके ईमेल पे एक लिंक रिसीव होगा, आप अपना ईमेल चेक करेंगे, उस पर आपको वीडियो केवाईसी का ऑप्शन आएगा। लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट इनके एजेंट के साथ जुड़ जाएंगे और अपना वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर लेंगे। तो दोस्तों आपके ईमेल पे वीडियो केवाईसी का ऑप्शन आ जाएगा, सिंपली आप क्लिक करके अपना वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। वीडियो केवाईसी के अंदर आपको जस्ट अपना पैन कार्ड, आधार कार्ड दिखाना होता है और आपका एक सेल्फी क्लिक किया जाता है। डेट सेट आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाता है और सात दिन के अंदर आपका जो Credit Card है वो आपके एड्रेस पे बन के आ जाएगा। अब Credit Card के अंदर अगर आपने कुछ इन्फॉर्मेशन गलत फिल किया होगा तो इसमें आपको टाइम भी लग सकता है और अगर आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट होता है तो आपको ईमेल पे नोटिफिकेशन भी आ जाता है। तो अगर सब कुछ सही रहता है तो सात दिन के अंदर आपको Credit Card मिल जाता है। तो दोस्तों बैंक ऑफ बड़ौदा में कैसे Credit Card apply करना है, इस वीडियो के माध्यम से हमने आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दिया है। हम उम्मीद करते हैं हमारा एफर्ट आपको बहुत ही पसंद आया होगा। इस वीडियो को हम यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, टेक केयर।